अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है Baria dutt और मैं हूँ Clinical Psychologist. आज मैं बात करने वाली हूँ Applied psychology और Clinical Psychology के डिफरेंस के ऊपर। बहुत सारे स्टूडेंट्स जब bs या ms के लिए अप्लाई करते हैं तो वो इन दोनों सब्जेक्ट्स को लेकर काफ़ी कंफ्यूज हो जाते हैं, क्योंकि कुछ universities Applied psychology में प्रोग्राम ऑफ़र कर रही होती हैं और कुछ क्लिनिकल में। तो अगर आपको इन दोनों का डिफरेंस पता नहीं होगा तो माइट भी आप अपने लिए गलत प्रोग्राम को चूज़ कर लें। तो मैं इस वीडियो में इन दोनों सब्जेक्ट्स के डिफरेंस के ऊपर भी बात करूँगी और इन दोनों में कौन कौन से कैरियर्स आते हैं जो आप फ्यूचर में ज्वाइन कर सकते हैं, इस पर भी बात करूँगी। Psychology एक वास्ट सब्जेक्ट है जिसमें मुख्तलिफ ब्रांचेस आ जाती हैं, मुख्तलिफ फील्ड्स आ जाती हैं और इन फील्ड्स में मुख्तलिफ कैरियर्स आ जाते हैं। अब हम सबसे पहले देखते हैं कि Applied psychology किसे कहते हैं। Psychology की दो टाइप्स होती हैं, एक है एक्सपेरिमेंटल Psychology जिसमें हम रिसर्च पर फोकस करते हैं और दूसरी है Applied psychology जिसमें हम उसी रिसर्च वर्क से आंसर तलाश करने की कोशिश करते हैं। इस रिसर्च को इस्तेमाल करके हम मुख्तलिफ थ्योरीज़ और प्रिंसिपल्स को फॉलो करते हैं और अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में पैदा होने वाले मसाइल का हल निकालते हैं। Applied psychology के नाम से ही आप अंदाज़ा लगा लें, मतलब वो Psychology जो हम अप्लाई करते हैं। कहाँ अप्लाई करते हैं? अपनी डेली लाइफ में, सोसाइटी के अंदर, अपने बच्चों को बड़ा करने में, अपने रिलेशनशिप्स को चलाने में, इवन जानवरों के साथ भी। इसके अलावा अपने मसाइल हल करते हुए या दूसरों से मिलते हुए वगैरह। अब आप हैरान हो रहे होंगे कि मैं यहाँ एक्सपेरिमेंटल Psychology और Applied psychology की बात क्यों कर रही हूँ, हालांकि बात तो अप्लाइड और क्लिनिकल की होनी थी। अब यहाँ जो बात अक्सर स्टूडेंट्स को कंफ्यूज करती है वो ये है कि वो समझते हैं ये दोनों सब्जेक्ट एक दूसरे से मुख्तलिफ हैं, हालांकि ऐसा नहीं है। Applied psychology के लिए हम अम्ब्रेला टर्म इस्तेमाल करते हैं क्योंकि उसमें मुख्तलिफ फील्ड्स आ जाती हैं, जैसे काउंसलिंग Psychology, इंडस्ट्रियल और organisational Psychology, forensic Psychology, occupational health Psychology, human factors, engineering Psychology, educational Psychology वगैरह। अब इन्हीं में एक फील्ड है जिसे कहते हैं Clinical Psychology. मतलब Clinical Psychology दरअसल Applied psychology की ही ब्रांच है। Clinical Psychology एक ऐसी फील्ड है जिसमें साइकोलॉजिकल रिसर्च और टेक्निक्स को दरअसल क्लिनिकल सेटिंग्स में अप्लाई किया जाता है। अगर मैं Clinical Psychology को आसान अल्फाज में डिफ़ाइन करूं तो किसी भी शख्स को जब स्टडी किया जाता है ऑब्जर्वेशन करके या एक्सपेरिमेंटेशंस के ज़रिए, इस सोच के साथ कि इसमें चेंज आएगा, ये Clinical Psychology है। अब यहाँ ये याद रहे कि इसे क्लिनिकल क्यों कहते हैं, क्योंकि इसमें जो भी ऑब्जर्विंग और वर्किंग की जाती है वो पेशेंट के साथ डायरेक्टली क्लिनिक्स में या इस तरह के रिलेटेड सेटिंग्स में की जाती है। जैसे Clinical Psychologist जो होते हैं वो डायरेक्टली पर्सन के साथ या फैमिलीज़ के साथ काम करते हैं ताकि इस बात का अंदाज़ा लगाया जा सके कि मेंटली तौर पर उनके साथ क्या मसला चल रहा है। फिर इनके इश्यूज़ के मुताबिक जैसे एंजाइटी, डिप्रेशन, शिज़ोफ्रेनिया, बाइपोलर या कोई और मेंटल डिसऑर्डर हो, वो एक ट्रीटमेंट प्लान तैयार करते हैं। फिर इस पर बाकायदा वर्क किया जाता है ताकि वो शख्स एक बेहतर और सेटिस्फाइड लाइफ गुजार सके। पीछे जैसा कि मैंने आपको समझाया है कि Clinical Psychology दरअसल Applied psychology की ही ब्रांच है, इसलिए Applied psychology के बाद Clinical Psychology आपकी फ़र्स्ट कैरियर चॉइस हो सकती है। इस फील्ड में आप मुख्तलिफ़ कंपनीज़ के साथ काम कर सकते हैं। इसमें employee issues, consumer issues, hiring, retention problem, काम से रिलेटेड स्ट्रेस, जॉब सेटिस्फेक्शन जैसी चीज़ों पर काम किया जाता है। फोरेंसिक Psychology में क्रिमिनल्स के माइंड और बिहेवियर को पढ़ा और समझा जाता है। Forensic psychologist law enforcement agencies के साथ काम करते हैं ताकि बेहतर तरीके से पता लगा सकें कि कोई शख्स क्राइम क्यों करता है। इससे पुलिस को भी मदद मिलती है और अदालत में भी इस बात को एक्सप्लेन किया जाता है कि कोई क्राइम किस बना पर हुआ। इस फील्ड में एथलीट्स पर फोकस किया जाता है कि वो कोई स्पोर्ट्स खेलते हुए या कोई और फिज़िकल एक्टिविटी करते हुए कैसे अपनी परफॉर्मेंस को बेहतरीन कर सकते हैं। इसके अलावा एथलीट्स में गेम से पहले पैदा होने वाली एंजाइटी और स्ट्रेस पर भी काम किया जाता है और अगर कोई इंजरी से गुजर रहा हो उसमें भी स्पोर्ट्स साइकोलॉजिस्ट मुख्तलिफ मेंटल एक्सरसाइजेज़ और मेडिकेशन के ज़रिए उसकी इंजरी को रिकवर करने में मदद करते हैं। इंजीनियरिंग Psychology जैसे नाम से ही क्लियर है कि इंजीनियरिंग और Psychology का मिक्सचर है। इस सब फील्ड में इस बात पर फोकस किया जाता है कि ऐसी टेक्नोलॉजी, इक्विपमेंट और वर्क एनवायरनमेंट को अपनाया जाए या इम्प्रूव किया जाए जिसमें इंसानी रवैये और उनकी सलाहियतें बेहतर हो सकें। इसकी मदद से जो टेक्नोलॉजी हम रोज़ इस्तेमाल करते हैं वो मज़ीद रिलायबल, यूज़फुल और सेफ़ होती है। एजुकेशनल Psychology इस बात पर फोकस करती है कि लोग कैसे सीखते हैं। इसके अलावा teaching methods, strategies, intellectual process, अदारे का किरदार, यहाँ तक कि स्टूडेंट्स के अंदर सीखने से मुतालिक पैदा होने वाली डिसेबिलिटीज़ पर भी फोकस किया जाता है। Clinical Psychology में क्योंकि हम लोगों से डायरेक्टली उनके मेंटल हेल्थ इश्यूज़ को लेकर डील करते हैं, इसलिए जब हम प्रोफेशनली काम करते हैं तो इसके लिए Applied psychology से मुख्तलिफ़ किस्म की सेटिंग्स होती हैं। इसमें दो सेटिंग्स बहुत ज़्यादा कॉमन है। प्राइवेट प्रैक्टिस में क्लाइंट को अपने ऑफिस या क्लिनिक में देखा जाता है। ये आपकी स्पेशलिटी पे डिपेंड करता है कि आप एडल्ट्स के साथ काम करें, बच्चों के साथ काम करें या आप अकेले शख्स को डील कर रहे हैं कि फैमिलीज़ को डील कर रहे हैं या कपल्स को डील कर रहे हैं।
इसके अलावा हो सकता है कि आप किसी क्लिनिक से ज़्यादा साइकेट्रिक फैसिलिटी में काम करना पसंद करें। इसमें बिहेवियरल हेल्थ क्लिनिक्स हो सकते हैं, हॉस्पिटल्स हो सकते हैं, सेंटर्स हो सकते हैं। कुछ सेंटर्स में भी पेशेंट्स बाहर से आते हैं, कुछ सेंटर्स में पेशेंट्स उसी जगह पर रहते हैं।